बिस्में लाइ अग्मारे लेकिंग, असलाम अलेकुम students, welcome to class 5, आज हम math का chapter 1, whole numbers, जो है start करेंगे chapter, whole numbers के मताबि, whole numbers आपको पता है, whole numbers आद नमबर इस starts from 0 up to infinity, whole numbers का होते हैं, 0 से लेके आगे जितने भी million, billion, trillion तक number जाने हैं, सारे वोल नंबर्स के लाकर हैं हाद हम टॉपिक जे हमारा के हम बिलियन्स तक अब बिलियन्स हम नंबर्स को किसे किसे रीड आउट कर सकते हैं और उसको फिगर्स में और वर्ड्स में कैसे लिखेंगे वोज माई पास एक एक जैम्पल में लेती हूँ है झाल यह माई पास अगल एक फिगर है इसको रीड आउट करने मतलब हर फोई इसको असारी सरी डाउट नहीं कर सकते इसको रीड नाउट के लिए हमेन हर एक डिगिट प्रेश्न रेस वाल्यू पता हो नी चाहाई प्रेस वाल्यू फाइंड आट करने के लिए कि हमें एक चार्ट बनाया जाता है और उचार्ट में नमबर की प्लेस वाल्यू स्टार्ट होती है प्रॉम यूनिट यूनिट में बन डिजिट नमबर अब राइट साथ पर फस्ट नमबर है यूनिट देन 10s, 100s, 1000s & 10th जब हम इन हर डिजिट की प्लेस वाल्यू या हर की लिख लेंगे तो फिर हमारे लिए उस नमबर को रीड आट करना हसाँ होजाएंगा अब हम इस नमबर को असाली से इस विकर को असानी से रीड आट कर सकतें प्लेस वाली हसी है, फकार्ड करें ऎक उसको हें लेकना सुमएशा ngay नभे पास नाइचए से लिएप करने। अवानसा जाहना थाउजन करें, तो हमेशा यहाँ करता है. अवासे हमारे पस पनानसा भी–meal निजिट है, और बिसक्सालेग तो करें। तो हम यहाँ पे 1000, 10,000 वाली दोनों फिगर्स को एक साथ मिला के डीड आउट करेंगे बतलब यह हमारी फिगर होगी 50,000, 50,000, 7 की पेस वैल यह 100 तो हम लिखें यहाँ पे 7, 100, 8, 10 पेस पे है, तो यहाँ हो जाएगा and 89 उनिट पेस पे है तो यहाँ जाएगा 89 हम इस तीके से इस नंबर को रीड आउट करेंगे तो 1000 पेस पे दो जिजिट्स है तो इन 1000 पेस पे जो दोनों वैल्यूस है इन दोनों वैल्यूस को मतलब कि यह दोनों फिगर्स है यह 1000 से रिलेटिग यह दोनों को मिला के हम पढ़ेंगे फिफ्टी थाउजन्ड सेवन हंड़ड एड़ एड़ी नाइड लेते हैं यह फाइव डिजिट फिगर्स थी अब हम एक और फिगर्स लेते हैं विच इंटेंज सिक्स फिगर्स अब सबसे पहले इसको भी लिखने के लिए रिड़ाउट करने के लिए अबर्स में लिखने के लिए हम इसकी प्लेस वाली लिखेंगे थाउजन ताउजन सबसाय मिघन भी अगर्स में लिखने के लिखेंग इस ऑसमा इसमाजन की इंग्लिश सिस्टम सेंडनिन थाउजन ऊंडर्थ तेंद 10,000 के पास हम कमा लगाएंगे ताकि हम फिकर को असानी से रीड आउट कर सके तिर थाउजन है, 10,000 है, 10,000 है, 10,000 अब हमारे पास 10,000 की 3 फिकर्स हैं तिर तीन फिकर्स और इसमें विल्कुर left side पे तींड फिकर्स हैं, 100,000 से start रोगे ili 100,000, 10,000 and 9 तो आब इसको जब हम फिगर में लिखेंगे इसका हम लिखेंगे 789,000 700,000 प्लेस पर इसका हम लिखेंगे 700 और फिर 89 यूद में इस फिगर में कितने 1000s है 789,000 89,000 है और उसके बाद इस फिगर है 789,000 and 709 ठीक है? हम इस फिगर के इस लीकर से रिड़ाउट करेंगे इसके बाद नेक्स एक्जेम्पल है हमारी अगर ये आगे फिगर इक्रीस हो जाएगी फिगरस बढ़ जाएगी ये जाइच के मताब्र कामपीडर से लिए 10,000 10,000 100,000 100,000 के बाद next जो प्रेस वाली आती हो आती है million इसको शौर्ट फॉर्म में million वैसे इकी स्पेलिंग है देगे हम इसको शौर्ट फॉर्म में फाली लिखो नी M M फर million TM for 10 million HM for 100 million वो देखे मीलियन के लिए हमारे पास 3 विए हैं, थाउजन्स के लिए हमारे पास 3 हैं वह कुल िसी तरीके से, मिलियन के लिए भी हम 3 उसकते हैं Black動ine cancellous अब फेर 100 million से आग़ियां के बीलियन ठीक है? billion जो है इसके खाली है billion खाली अगर एक figure है billion की मतलब अगर हमारे पास one two three four five six seven eight nine ten a figure है जो जिसके ten numbers है ten digits है तो वो figure जो है उसको जो हम read out करेंगे तो उसको हम billion से start करेंगे इसके बार ये तीन अगर हमारे पास थाउंजन है अच्छा अब अगर हमारे पास नेक्स फिड़ा है कोई भी जैसे अगर मैं कोई फिड़ा लिखते है यह एकर फिटर है टेंग फिगर है तो इसमें हर डिजित की प्लेस वार्यू कि है इसके कौटिम भी हाँ ज़िए शुरू करेंगे राइट साइड से इस इस फिगर इस डिजिट विल बी उनिट 10, 100, 1000, 10,000, 100,000, then 8,000, 10,000, 100,000, और 1,000,000, 10,000, 100,000, और 1,000,000, 10 डिजिट फिगर है इसको अगर मैं इस चार्ट पे अपनी प्लेस वाली के कौटिम हर डिजिट को प्लेस करूं तो यह डिजिट की प्लेस प्लेस ही जाते है ठीक है? अब इसको अगर मैं रिड आउट करूंगी त रिड आउट मैं कैसे करूंगी के मैं बिलियन अलग से होगा तीनों फिगर्स जब बिलियन के हैं उनको मैं अकठा जोइन करके पढ़़ूंगी यह तीनों इनको यह जोइन करूंगी इसी तरह 1000 की तीनों फिगर्स को जोइन करूंगी एकठा और फिर ये विगर्स अकठी होगी मतलब हम तीन तीन का एक ग्रूप बनाके रीड आउट करते हैं अब इन का भी ग्रूप आगे बिलियन है टैन बिलियन होता है फिर हंड़र बिलियन होता है तो लेकिन उसको और भी हम अगली क्लासिस में स्टडी करेंगे अभी आपके चैप्टर में फाइफ क्लास में सरफ बिलियन ताकी फिगर्स को रीड आउट करना होगा तो उसको मैं बता रहे हैं आपको कैसे रीड आउट करेंगे अगर आपको पाँ तेन फिगर्स है जो कि बिलियन ताकाती इसको रीड आउट ऐसे सबसे पहले हम इसका पेर बना रहे हैं यूनिट एन हंडेड का लगसे पेर ग्रूप बनेगा फिर थाउजंड वाली तीनों फिगर्स का ग्रूप बनेगा फिर मिलियन वाली तीनों फिगर्स का ग्रूप बनेगा और फिर एंड बिलियन अब इसको जब मैं रीड आउट करेंगे तो इसको कैसे रीड आउट करें छहीं क्या आएगा under human की तीन फिगर और इसमें 100 इंद्रेड कभी कर 17 117 मिलियन और पिर आप मिलियन से आगे पिछे जाने का थाउजंड आ रहता है पिर ये 890,000 890,000 and 628 628 628 जैसे अगर यहां को बिलियन का डिजिट ना हो यह हो यहां तशूर तो फिर हम इसको कैसे लिखेंगे सिर्भ इसमें आ जाएगा यह 117,000,000 890,000, 628 ठीक है और अगर 100,000,000 का भी डिजिट ना हो तो फिर हम इसको कैसे पढ़ेंगे 10,000,000,000 के तरफ दो डिजिट ना हो तो फिर हम इसको कैसे लिखेंगे 30,000,000,7,890,000,628 ठीक है टर यह आपको यहां पर आपने जो यह टॉपिक है इसे डिलेटटर यह एक्सरसाइज है चैप्टर बाइस नमबर फाइब पर आपने इस इस टॉपिक से डिलेटटर पर फिर्स नमबर वान बिखेंगे साफेंगे आपने कॉप्पी पे करने ठीक है नीट कॉप्पी पे आप ने ये फर्स, शेकंड और थर्ड करने एक माल फर्स्ट एक्सराइज करें पेस नुमर पाइज ये आपका हो गाएज है पास नेक्स्ट टॉपिक है हमारा राइटिंग बर्ड्स इंटू खिलर्स कि वर्स में तो उन न किसे लिखें गाँ ? जैसे याद जो हमारे पाத एक्जैंपल है one million, one million, seven thousand, one million seven thousand and seven यह हमारे हमारे पास figure है तो इसको हमने, words को हमने figures में कैसे लिए तो फिगर्द में लिखने के लिए सबसे पहले हमें क्योंकि यह पहला खोड़ है जो स्कार्टिंग में इसक्स का सब क्योंना फिप्लिएब मिलैनि से लौन्लर्ड त्मिलियस्थ करसे हुं उन्ही बंघ्की करें तो हम million कर दिएक फीर का चार्ट करना हैं इसमें प्लेस करेंगे alle numbers को अब दीक है million के सरफ 1 डिजिट तो हम तीन डिजिट होते हैं तो हम इसके 100 million start करें लेकिन इससरफ 1 डिजिट है तो हम million के नेचे लिखेंगे one 1,000,000,000 हो गया जिसको हम खत्म हो गया अब इसका second part है कॉमा के बार, second part is thousand है 7,000, बने मारे पास thousand का भी सिर्फ 8 digit है ठीक है, तो इसका मतलब है कि इसमें 100,000 भी 0 है 10,000 भी 0 है और सिर्फ इसमें कितने thousands है 7,000, बने तो thousands के नीचे लिखेंगे हम 7 10,000, 100,000 का कोई डिजिट नहीं है, इसलिए हम इनके ज़िए पुजी रहें पिर इसके बाद जा रहता है, अगेंट 7 अजब इसमें 100 का भी कोई डिजिट नहीं है, 10s का भी कोई डिजिट नहीं है और सिरफ एंड वाला डिजिट है 7, which is unit तो यह जो फिजिट में हमने एक निमडल्स लिखे है, 1,7007 इसको जब हम फिगर्स में लिखेंगे हैं, हम पहले सबसे पहले चार्ट पनेंगे, उसी तरह और इस चार्ट को हम इसको जो-जो मारे पास बिजिटर्स हैं, उसके अगर्डिक, इसकी बेस वैली के मताबिक हम इसक इसके पास second धुश्ती example है, चाट अनहेंगा, मैं इसमें रिखेंज कर देते हूं, इसमें मारे पास है नहां पर, seventy one million, seventy one million, six hundred and five thousand, six hundred and five thousand, six hundred and five thousand, और इन सारे निम्रेज को फिगर्ज में रिखना हो तो अगें हमने यही वाला चार्ट वाले बना ले और इसी चार्ट में जो जो हमारे पास के इस वेर इसकी मताविक हम फिगर्ज को इसमें लिखने हो अब 71,000,000 के मारे पास दो नमबर्स है 70 और 1, 70 क्या है? 100 है यह 10 है, 70 तेन मिलियन है 71 मतनी के मारे पास 100,000,000 का कोई डिखने है, 100,000,000 के इसे 0 आ जाए लेगा, 70 है 71,000,000 के मारे पास दो डिखने है तो मेशे जब हम लिखते हैं, तो हम इस दीके से 1,000,000 के नीचे 1 आएगा और 10,000,000 के नीचे 70 आजागा 71 पास 600,000,000 के और 10,000 का बीखने है, फिर 5 आजाएगा इस नम्र विकर्स को वर्ड में हम इस लिके से लेखेंगे वर्ड को फिगर्स में चेंज करने के लिए भी हमें यह पहले चार्ट बनाना पड़ेगा उस जो जो हमें इसमें फिगर्स वर्ड गिवन है वो जो फिगर्स हैं उनको हम उनकी प्लेश वाले मुताबिक चार्ट पहले लिखेंगे अब अगर मैं इसको अलग से लिखूं तो यह पिकर क्या बनेगी वन मिलियन सेवन थाउजन एंड सेवन और राइट साइड से तीन डिजिट्स के बाद हम कामा लगाएंगे बन मिलियन सेवन थाउजन एंड सेवन इसी तना अगर मैं इस फिकर को वर्ट में इस फिकर को अलग से लिखूं चार्ट के लावा तो सेवन तीवन मिलियन कामा सिक्स अंड़ फाईब थाउजन्स कामा एंड फिफ्टी फाइब यह ठीक है चार्ट में हम निम्बर्स को इस से कैसे लिखते हैं फिकर्स को और चार्ट के लावा हम उसको कामा की शकल में लिखते हैं ताके उनको रीड आउट करना असान को आफ धिकर्स में कैसे जिखते हैं इसके लिए फिरह हम यह कुसिन नंबर फौर आफ ने एकसराईबन का कुर सिक्शन नंबर पुरे आप नीठ कॉपी में करना है पिले सक आफराफ कॉपी पर करिईगा अच्छीतान से अंदार हो और अच्छीतना फ्रक्श् पर अवन प चार्ड को नहेंगे पूरा 100 मिलियन तक और पिर इस चार्ड के मताबिक आपने जो जो वर्ड्स हैं उनको फिगर्स में कन्वाइट करें थैंक यू